देहरादूर में दर्बार साहिब के पास दर्शनी गेट बाजार में एक पत्ता स्टोर में आग लग गए बाजार के बीच आग लगने से दुकानदारों में हलकम पचिया आग में दुकान के अंदर लाखों का सामान था वो जलकर खाक हुआ देखते ही देखते लोगों ने पुलिस फायर बिगेट को सूचित किया मौके पर फायर बिगेट की टीम ने आग पर काबू पाया लेकिन गली काफी सक्री थी जहां ये दुकान है तो टीम को आग बुझाने में बड़ी मुशक्त करने पड़ी फिलाल आग पर काबू पा लिया है लेकिन अभी आग की वज़ए सर्फ शॉर्ट सर्किट अनुमान लगाया जा रहा है कुछ क्लियर नहीं हो पाया है बाजार के बीच आग लगने से दुकानदारों में हलकम पचिया आग में दुकान के अंदर लाखों का सामान था वो जलकर खाक हुआ देखते ही देखते लोगों ने पुलिस फायर बिगेट को सूचित किया मौके पर फायर बिगेट की टीम ने आग पर काबू पाया लेकिन गली काफी सक्री थी जहां ये दुकान है तो टीम को आग बुझाने में बड़ी मुशक्त करने पड़ी फिलाल आग पर काबू पा लिया है लेकिन अभी आग की वज़ए सर्फ शॉर्ट सर्किट अनुमान लगा जा रहा है कुछ क्लियर नहीं हो पाया है बाजार के बीच आग लगने से दुकानदारों में हलकम पचिया आग में दुकान के अंदर लाखों का सामान था वो जलकर खाक हुआ देखते ही देखते लोगों ने पुलिस फायर बिगेट को सूचित किया मौके पर फायर बिगेट की टीम ने आग पर काबू पाया लेकिन गली काफी सक्री थी जहां ये दुकान है तो टीम को आग बुझाने में बड़ी मुशक्त करने पड़ी फिलाल आग पर काबू पा लिया है लेकिन अभी आग की वज़ए सिर्फ शॉर्ट सॉर्किट अनुमान लगाय जा रहा है कुछ क्लियर नहीं हो पाया है सबसे पहले खबरे पाने के लिए एबी पी गंगा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीज़े फेस्बुक पर लाइक कीज़े फेस्बुक पेज है www.facebook.com slash abp ganga ट्वीटर पर भी फॉलो कीज़े हमारा ट्वीटर है twitter.com slash abp ganga